ओम शांति। द्वापर युग से जब से हमने भक्ति शुरू की, भगवान को अलग अलग विधियों से याद किया, जिसे नवधा भक्ति कहते हैं। और जो अव्यभिचारी भक्त थे, उन्हें किसी न किसी रूप में भगवान का अनुभव भी होता रहा था। उन्हें मदद भी मिली, ऐसा भी हम कहानियों में सुनते हैं कि कहीं न कहीं उन्हें ज़रूरत पड़ने पर मदद मिली। पर अभी संगम युग पर जब स्वयं परमात्मा पिता इस धरा पर ब्रह्मा के साकार तन का सहारा लेकर ये विश्व परिवर्तन का कार्य कर रहा है और हम बच्चों को उन्होंने सिलेक्ट किया है इस कार्य में मददगार बन अपना भाग्य जमा करने का। तब ये हमारे लिए गोल्डन चांस है जो हम प्रयोगी आत्मा बने। हम योग तो करते हैं, परमात्मा को याद करते हैं, उसे ही राजयोग कहते हैं, लेकिन अभी प्रयोगी बनकर अनुभवी बनने का चांस है। हम परमात्मा को पूर्ण रूप से हमने पहचाना है, तब कैसे उसके साथ का, मदद का, उपस्थिति का अनुभव प्रैक्टिकल में करें, ये बहुत गोल्डन चांस अभी का मिला हुआ है। और मैं तो जब भक्ति करता था, ज्ञान में आया उसके पहले, और एक ही मन की भावना थी कि मैं भगवान का साक्षात्कार करूं। भले साक्षात्कार तो दो चार क्षण का ही होता है, लेकिन बहुत मन में भावना थी कि मैं भगवान का साक्षात्कार करूं। उसके लिए गुरु किए और अपनी रीति से तपस्या की। सात दिन कमरे में बंद रह के गुरु के आश्रम में तपस्या किया कि उसका साक्षात्कार हो जाए, पर साक्षात्कार नहीं हुआ। फिर सोचा कि अभी सीए कर रहा था, उस समय में सीए की पढ़ाई पढ़ रहा था, एक ग्रुप क्लियर हुआ था, तो सोचा ऐसे तो साक्षात्कार नहीं होगा, क्यों नहीं सब छोड़कर हिमालय में चले जाएं या गुरु के आश्रम में जाएं, सन्यासी बने, तपस्या करे, तब साक्षात्कार होगा। तो बस वो डिसाइड किया ही था कि अभी मुझे जाना है। दूसरे ग्रुप का एग्ज़ाम दिया और सोचा कि अभी बस पाँच सात दिन में मैं निकल जाऊंगा हिमालय में। और लौकिक परिवार की ओर से बहुत प्रेशर था शादी करने के लिए, क्योंकि परिवार में सबसे बड़ा मैं था और उन लोगों का बहुत ही ज़्यादा स्नेह था, तो वो भी प्रेशर था उधर से बहुत। तो हमने सोचा कि साक्षात्कार तो करना ही है, कुछ भी हो। उसी समय किसी ने मुझे कहा, मैं उस समय गुजरात में बड़ौदा में था, वहाँ रहता था। तो किसी ने कहा कि आपके, आपको गीता पढ़ने का बहुत शौक है, क्योंकि मेरे पास गीता प्रेस गोरखपुर की बड़ी साधक संजीवनी गीता मेरे बैग में ही रहती थी। दस मिनट भी टाइम मिलता था तो मैं गीता का एक दो श्लोक पढ़ के समझने की कोशिश करता रहता था। तो उन्होंने कहा आपको गीता पढ़ने का बहुत शौक है। मैंने कहा हाँ, मुझे तो बहुत शौक है। तो आप, आपके घर के पास में गीता पाठशाला है, आप वहाँ जाइए, आपको मज़ा आएगा। तो मैंने Brahma Kumaris का नाम नहीं सुना था, न सेंटर देखा था, न बहनों को देखा था, न कोई भी परिचय था। उन्होंने एड्रेस दिया तो मैं दूसरे दिन सवेरे चला गया सात आठ बजे के करीब। तो एक डॉक्टर का मकान था, वो और उनकी युगल रहते थे, और छोटा एक कमरा था जिसमें आठ दस लोग बैठे थे। सामने एक भाई कुछ पढ़ रहे थे सोफे पर बैठकर, पीछे ये फोटो लगा था। तो हमने सोचा इनके गुरुजी के फोटो होंगे, तो साष्टांग प्रणाम किया और मैं भी बैठ गया। फिर पाँच दस मिनट में वो जो पढ़ रहे थे पूरा हो गया।
फिर सब चले गए, मैं रुका। फिर मैंने वो भाई को कहा कि भाई मुझे गीता पढ़नी है, तो क्या मैं यहाँ गीता पढ़ने आ सकता हूँ? तो उन्होंने कहा कि हाँ आप आ सकते हैं, आपको सात दिन का कोर्स करना पड़ेगा। मैंने कहा कोर्स क्या करना, गीता तो मुझे याद है पूरी। तो कि हाँ वो तो ठीक है, लेकिन ये नया ज्ञान है तो आपको एक घंटा रोज आना और सात दिन का कोर्स करना। मैंने सोचा शायद इनको विश्वास नहीं हो रहा है कि मुझे गीता आती है, तो मैंने संस्कृत में तीन चार श्लोक उनको सुनाए गीता के। तो उन्होंने कहा कि हाँ अच्छा है, आपको गीता आती है, लेकिन ये ज्ञान थोड़ा नया है, तो आपको कोर्स तो ज़रूर करना पड़ेगा, एक घंटे के लिए खाली आप आइए। अब कोर्स की तो फीस होती है, तो हमने कहा कि कितना फीस है आपका? तो कि नहीं कोई फीस नहीं है, आप आ जाइए खाली, बस कल सवेरे आठ बजे से आइए। मैंने कहा ठीक है। मैं गया आठ बजे दूसरे दिन, तो उन्होंने संस्था का परिचय दिया कि ये प्रजापिता Brahma Kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय है और जैसे अन्य विश्वविद्यालय में डिग्री दी जाती है, कहीं मेडिकल की डिग्री, कहीं लॉ की डिग्री, कहीं अकाउंट्स की डिग्री, कहीं इंजीनियरिंग की डिग्री, ऐसे इस विश्वविद्यालय में भी डिग्री दी जाती है। वहाँ लक्ष्मी नारायण का मतलब इस साइज का एक बड़ा अच्छा डेकोरेटेड फोटो लगा हुआ था लक्ष्मी नारायण का। वो बताया कि यहाँ पर भी ऐसी डिग्री दी जाती है। मेरी नज़र पड़ी, मेरे मन में विचार चला कि ये भाई जो है ये भी शादीशुदा है, ये लक्ष्मी नारायण भी शादीशुदा है। तो मैंने कहा कि आपके यहाँ हम ये कोर्स करेंगे तो आपके यहाँ शादी करनी कंपलसरी है। तो वो सोचने लगा कि क्या जवाब देवे उसको। तो कहा नहीं जैसी आपकी इच्छा। मैंने कहा नहीं आप मुझे क्लियर बताओ। क्यों? क्योंकि मेरा लक्ष्य था कि मुझे भगवान का साक्षात्कार करना है, मैं संन्यासी बनने जा रहा था और गुरु के आश्रम में जब <clears throat> शास्त्र पढ़ते थे तो उसमें आता था कि अगर भगवान को पाना है तो ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करते हैं तो भगवान सहज मिलते हैं। तो मैंने प्रतिज्ञा ली थी गुरु के आश्रम में कि मैं आजीवन ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करूंगा। और फिर उस समय ये समझते थे कि शादी के बाद तो ब्रह्मचर्य व्रत का पालन नहीं हो सकता है, इसलिए मैंने दूसरी प्रतिज्ञा ली कि हम इस जन्म में शादी नहीं करेंगे। तो अब मैंने ये प्रतिज्ञा ली हुई थी और यहाँ ये लक्ष्मी नारायण बना रहे थे। तो मैंने कहा कि आप मुझे स्पष्ट कहो कि शादी करना कंपलसरी है क्या आपके यहाँ?
और डॉक्टर थे, होशियार थे। उन्होंने कहा कि देखो, हम तो भगवान का ज्ञान सुनाते हैं, शादी करना नहीं करना ये आपका व्यक्तिगत फैसला है, आपको जो ठीक लगे वो करना, हमको उससे कोई लेना देना नहीं है, हम तो केवल ज्ञान सुनाते हैं। हमने कहा चलो ठीक है, फिर तो हम सुन लेते हैं सात दिन का कोर्स इनका। पहले दिन आत्मा का लेसन, दूसरे दिन परमात्मा का लेसन, तीसरे दिन योग के बारे में बताया। अब मैंने इतने शास्त्र पढ़े थे, इतनी कथा वार्ताएँ सुनी थी, और यहाँ ये बता रहे थे कुछ अलग ही था। तो मन में बड़ा तूफान मचने लगा कि भाई सही क्या है, ये जो कह रहे हैं वो या जो अभी तक मैंने पढ़ा है वो क्या सही है। बहुत तूफान चला मन में। लेकिन एक चीज से मुझे संतुष्टि थी कि ये जो कह रहे हैं ना वो एक सीक्वेंस में है, एक लॉजिक में है कि निराकार आत्मा तो पिता भी निराकार है। तो ऐसे ऐसे मुझे लॉजिक दिखाई दिया इनकी बात में। मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, अपनी भक्ति तो चालू ही है। उस समय भी मैं साढ़े तीन चार बजे उठता था, नहा धो के गुरु मंत्र की इक्कीस मालाओं का जाप करना, वो सब मेरी भक्ति चली रही थी। मैंने कहा चलो सुन लेते हैं क्या जाता है अपना, सात दिन की तो बात है। पांचवें दिन जब चौरासी जन्मों की सीढ़ी का लेसन जो है वो जब करवाया, तो वो सीढ़ी का लेसन सुनते ही एकदम से ज्ञान क्लियर हो गया और ये निश्चय हो गया कि मैं यही ज्योति बिंदु आत्मा हूँ और परमात्मा की संतान शिव बाबा मेरा पिता है और इस सृष्टि चक्र में मैं अभी पाठ बजाने आया हुआ हूँ। ये कलयुग है जो बदल के सतयुग होना है। मतलब एकदम क्लियर हो गया ज्ञान, जैसे बादल, घने बादल छाए हुए हों और सूरज की रोशनी नीचे नहीं पहुंच रही हो और बादल फटते ही सूरज की रोशनी पहुंच जाती है, ऐसा ज्ञान मन में बिल्कुल क्लियर हो गया। और उसी दिन से मेरी भक्ति भी ऐसे पूरी हो गई जैसे मैंने इस जन्म में भक्ति की नहीं हो। बस अभी मैं और बाबा, तो जो मैं पाँच सात क्षण का साक्षात्कार करना चाहता था, उसके बदले परमात्मा मुझे साक्षात मिल गए हैं, वो अनुभूति हुई कि सदा काल के लिए साक्षात वो मुझे मिल गया, ऐसी मुझे बहुत गहरी अनुभूति हुई। और वो जो लक्ष्य था वो लक्ष्य जैसे मुझे प्राप्त हो गया।
तो मैंने फिर बाकी के दो दिन का भी कोर्स पूरा किया और आठवें दिन मुझे मुरली में बुलाया। मैंने मुरली सुनी। फिर मुरली के बाद उन्होंने कहा कि आप आइए यहाँ स्टेज पर अपना परिचय दीजिए। तो हमने परिचय दिया, क्योंकि विश्वास तो हो गया था ज्ञान का पूरा पूरा। तो हमने कहा ये शरीर का नाम ललित है और अभी सीए की पढ़ाई पढ़ रहे हैं और अब जो बाबा कहे वैसे करना है। तो कहा आपके जीवन का लक्ष्य क्या है? डॉक्टर थे ना, बड़ा पक्का थे। तो कहा अभी आपके जीवन का लक्ष्य क्या है? तो उस समय जो मैंने कहा था, बहुत विश्वास के साथ कहा था, और वही विश्वास आज दिन तक भी कायम है। मैंने उनको कहा कि मैं सतयुग में पहले जन्म में श्री कृष्ण जी के साथ में जो उनका प्रिय सखा है ना, जो सारा दिन उनके साथ रहता है, वो सखा का पार्ट मैं प्ले करूँगा, मुझे वो सखा बनना है। ये मैंने उस समय मन में निश्चय किया था कि मेरा वो पार्ट रहेगा और वही लक्ष्य जो है वो आज दिन तक कायम है। पहले मैंने सोचा कि परमात्मा का साक्षात्कार हो गया मतलब जीवन का लक्ष्य प्राप्त हो गया, ऐसा मुझे लगा। लेकिन जब बाबा मिला और ये ज्ञान क्लियर हुआ, तब पता चला कि यहाँ से तो जिंदगी की यात्रा शुरू हो रही है। लक्ष्य प्राप्त नहीं हो गया, लेकिन लक्ष्य के लिए यात्रा तो यहाँ से शुरू हो रही है। और फिर वो यात्रा चालू हुई। लेकिन मैंने देखा है कि अगर जीवन में हमारा लक्ष्य स्पष्ट हो, क्लियर हो, तो उन्नति बहुत तीव्र होती है, क्योंकि हम फोकस्ड रहते हैं कि हमको क्या करना है, कहाँ जाना है। अगर आपकी नाव को, आपको नाव में बिठा दे और समुद्र के बीच में नाव छोड़ दे कि अभी आप जाइए, तो आप कहाँ जाएंगे? क्योंकि लक्ष्य नहीं दिया कि कहाँ जाना है, आप जाइए बस। तो जहाँ हवा ले जाएगी वहाँ जाएंगी, कभी पूर्व में तो कभी दक्षिण में तो कभी उत्तर में जाएंगे। तो मैंने जब ये लक्ष्य धारण किया तो मैंने देखा कि ये लक्ष्य जैसे गाड़ी में पेट्रोल का काम होता है ना, वो लक्ष्य का काम होता है। लक्ष्य की स्मृति हमें निरंतर चलाती रहती है, चलाती रहती है। मैं पाठशाला में था, परिवार में कोई ज्ञान में नहीं था, बल्कि विरोध था और बहुत सख्त विरोध था। और कोई सपोर्ट और कुछ भी नहीं था। तो मैं बाबा को कहता था, बाबा श्री कृष्ण जो विश्व महाराजन बने, चक्रवर्ती, और सारे विश्व की सेवाएँ की, उसलिए उनको ये पद मिला। अगर मुझे श्री कृष्ण का सखा बनना है तो कुछ मेरा भी ऐसा पार्ट हो कि मैं विश्व की सेवा कर सकूँ, तब तो मैं श्री कृष्ण का सखा बनूँगा। खाली कहने से तो नहीं बनूँगा, प्रैक्टिकल भी तो कुछ करना पड़ेगा। और मैं तो पाठशाला में हूँ, कैसे मैं विश्व की सेवा कर सकूँगा? मुझे बनना है, आपको कैसे भी करानी है आप कराओ, लेकिन मुझे तो बनना है। ये मैंने बाबा के रूम में जाके बाबा को बोला, आपको जो कराना सो कराओ। अब आप ड्रामा देखिए कि अगर हमारा लक्ष्य पक्का होता है तो परमात्मा की मदद, ड्रामा की मदद और सभी आत्माओं की कितनी मदद मिलती है। जो मेरे ड्रामा का ऐसा पार्ट बदलता रहा, जो मैं गीता पाठशाला से सब सेंटर में, सब सेंटर से सेंटर में, सेंटर से सब जोन में, सब जोन से जोन में और जोन से मधुबन में सेवा करने का मुझे बाबा ने चांस दिया और बाबा ने मुझे मधुबन में सेवा में बिठा दिया। और मधुबन में भी कौन सी सेवा? अकाउंट्स की सेवा। उस अकाउंट्स की सेवा में भारत भर की सभी मुख्य बहनें, zone incharge, sub zone incharge, centre incharge, वो बहनें सामने से आके हमें मिलती, हमारे सामने बैठती, आधा आधा घंटा, एक एक घंटा हमारे सामने बैठती। तो इतना नशा चढ़ता था कि जिन देवी देवताओं के दर्शन करने के लिए हम भक्ति में शहर शहर, पहाड़ पहाड़, नदियां नदियां भटकते थे, जंगल जंगल भटकते थे, वो देवी देवताएँ सामने से आके मुझे दर्शन दे रहे हैं। ऐसा श्रेष्ठ भाग्य का अनुभव होता था। और सेंटर जब टीचर से जुड़ते हैं तो स्टूडेंट से भी जुड़ जाते हैं, बीज से जुड़ते हैं तो झाड़ से जुड़ ही जाते हैं। तो उस प्रकार से पूरे भारत भर में जुड़ गए। फिर रमेश भाई जी के साथ, जो हमारे ट्रस्ट के मैनेजिंग ट्रस्टी थे, उनके साथ सेवा करने का सौभाग्य मिला। 25 वर्ष तक उनके साथ सेवाएँ की। तो जब भाई जी ने 2017 में देह त्याग किया, उसके बाद सारे विश्व का जो अकाउंट्स फाइनेंस लीगल का कारोबार है उसमें इन्वॉल्वमेंट हुआ, तो सारे विश्व से जुड़ गए। तो देखो, एक संकल्प जो रखा था उस संकल्प में विश्वास और उसकी स्मृति ने कहाँ से कहाँ तक मुझे इन्वॉल्व कर लिया सेवा में। तो हमारे जीवन का लक्ष्य स्पष्ट होना बहुत ज़रूरी है। जीवन का लक्ष्य क्लियर है तो और उसमें विश्वास है तो हम कहाँ बैठे हैं अभी? कल्प वृक्ष के नीचे बैठे हुए हैं। और कल्प वृक्ष की क्या कहानी है कि कल्प वृक्ष के नीचे बैठकर जो संकल्प करते हैं वो पूरा होता है। तो जरूर पूरा होता है, केवल हमारा विश्वास होना चाहिए उस संकल्प में। ऐसे बाबा के कई अनुभव हुए। जैसे मैं जब ज्ञान में आया तो सेकंड ग्रुप का एग्ज़ाम दे के ज्ञान मिल गया था, रिजल्ट आया तो पास हो गया, तो सीए के चार में से दो ग्रुप क्लियर हो गए, अभी दो बाकी थे फाइनल के। मैंने बहन जी को कहा, बहन जी अब मुझे सीए क्यों करना, मैं तो वैसे भी संन्यासी बन रहा था, तो अब तो बाबा आ गया है, समय कम है, तो मैं तो सेवा में लगना चाहता हूँ कि आप मुझे सेवा में लगा दीजिए, जो बाबा कहे वो, मुझे अब सीए में टाइम वेस्ट नहीं करना है। तो बहन जी ने कहा कि देखो आपको सेवा ही करनी है ना। मैंने कहा हाँ सेवा करनी है। तो कहा जनरल सेवा तो कोई भी कर लेगा, लेकिन जो सीए वाली सेवा है ना वो सीए ही कर सकता है। और जब बाबा ने आपको इस राह पर रखा है, दो ग्रुप आपका पास भी हो गया है, तो आप बाकी भी पास कर लो और सीए की डिग्री ले लो, बाबा इस डिग्री से सेवा कराएगा। मैंने कहा ठीक है। मैं बाबा के कमरे में गया और बाबा को जाके कहा कि बाबा मुझे पद पैसा पोजीशन नहीं चाहिए, अगर इस सीए की डिग्री से आपको कोई सेवाएं लेनी हो भविष्य में तो ये डिग्री आप दिला देना, मैं पढ़ने में टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, डिग्री आप दिला देना। अब आपको पता है सीए में पढ़ाई कितनी करनी पड़ती है, पाँच सात परसेंट रिजल्ट रहता है। मैं और मेरा कजिन, हम दोनों गांव से आए हुए थे, अहमदाबाद में साथ में पढ़ रहे थे। मैं फिर बड़ौदा से अहमदाबाद शिफ्ट हो गया था, जॉब शुरू कर दी थी क्योंकि सीए साथ साथ में चल रहा था। तो हम दोनों पढ़ते थे। तो मैं तो सेंटर जाना, मुरली क्लास, सेवाएं वो सब करता था। वो सारा दिन बैठा बैठा पढ़ता, नोट्स बनाता, सब करता। मेरे को कहे ललित मैं स्टैम्प पेपर पर लिख के दे सकता हूं, तू सीए में पास नहीं हो सकता। कि मैं इतना बैठ के स्टडी करता हूं, सब कुछ करता हूं, और तू मैं तो रात को आता था, किताब हाथ में लेके सोया सोया पढ़ता था, कब नींद आ जाती थी, किताब साइड में गिर जाती थी और ऐसी पढ़ाई चल रही थी मेरी। तो मैंने कहा देखो भगवान को जो कराना होगा वो कराएगा, मैं तो निश्चिंत हूँ, खुश हूँ कि भगवान को जो कराना होगा वो कराएगा। ड्रामा देखिए कि हर छः मास में एग्ज़ाम होते हैं, तो मैं एक के बाद एग्ज़ाम, दोनों एग्ज़ाम पास हो गया और मैं सीए बन गया और मेरे तीन साल बाद वो सीए बना। छः एग्ज़ाम और दिए उसके बाद उसने, और मैं तो एक के बाद एग्ज़ाम दे के पास हो गया। ये कोई बाबा ने कृपा की वो नहीं था। एक्चुअली राजयोग की ये एक विशेषता है कि जब हम राजयोग का अभ्यास करते हैं, परमात्मा को याद करते हैं, तो हमारे मन से वेस्ट और नेगेटिव खत्म होने लगता है और पॉजिटिव भरता जाता है। तो उसके कारण जो हम एक बार पढ़ते हैं ना, वो याद रह जाता है या समय पर याद आ जाता है। इसलिए, और होता तो तीन घंटे का खेल है एग्जाम में कि तीन घंटे में आपको याद आया तो आप पास, और याद सारा कुछ पड़ा हुआ है और याद नहीं आया तो फेल। तो मन शांत रहता है तो उस समय एग्जाम में याद आ जाता है, याद आ जाता है तो पास हो जाते हैं। तो इस प्रकार बाबा ने पास करा लिया। तो ज्ञान में आया मैं तब से मेरी कुछ धारणाएँ मैंने एकदम पक्की रखी। एक तो ये पक्की रखी कि निमित्त इंचार्ज बहन वो बाबा की जगह है, तो हर चीज उसको पूछकर करने का। बाबा निराकार है, साकार में इंचार्ज बहन को बिठाया है, वो जवाबदार। जैसे ब्रह्मा के लिए बाबा कहते हैं ना कि ब्रह्मा जो बोलेगा उसके लिए मैं जवाबदार, ऐसे ही निमित्त जो बोलेंगे उनके लिए बाबा जवाबदार। तो मैं हर चीज इंचार्ज बहन को पूछ के करता था। मैं समर्पित नहीं भी था तो भी हर चीज उनको पूछ के, जूते भी लाने होते थे तो पूछता था बहन जी जूते लाने हैं, लाऊं क्या, ये लाऊं क्या, वो लाऊं क्या, तो पूछ के करने का ताकि हम निश्चिंत हो जाए। दूसरा, कोई भी कोई काम सौंपता है सेंटर से, ऑफिस में, लौकिक परिवार में, कुछ भी, तो बाबा के कमरे में जाने का और बाबा से बातचीत करके उसको बता देने का। वो उसकी फोटो लगी है ऐसा नहीं, लेकिन जैसे आपसे बातचीत कर रहे हैं ऐसे बाबा भी बैठा हुआ है और बाबा से हम बातचीत कर रहे हैं, ऐसी भावना के साथ उनके साथ बातचीत करके उनको सौंप देने का कि बाबा ये है, जरा देख लेना। चार्टर्ड अकाउंटेंट हूं तो बाबा के साथ एक एग्रीमेंट साइन किया है, एग्रीमेंट साइन करता रहते हैं, तो बाबा के साथ एक एग्रीमेंट साइन किया है कि आप जो कहेंगे वो मैं करूंगा और मेरा ये छोटा मोटा कुछ काम हो तो आप कर देना। ये बाबा के साथ एग्रीमेंट किया है, तो कुछ भी होता है तो उनको बोल देते हैं।
मेरा जैसे बताया लौकिक परिवार में बहुत विरोध था, वो शादी करवाना चाहते थे, टू मच विरोध था। एक बार तो गांव में सभा हुई, मैं जब गांव जाता था, राजस्थान में उदयपुर ज़िले में मेरा गांव है, तो गांव जाता था तो सभा लग जाती थी शाम को। मेरा ज्ञान सुनने के लिए नहीं, मुझे समझाने के लिए कि गृहस्थ व्यवहार कितना अच्छा है, राम ने भी शादी की, कृष्ण ने भी शादी की, ये वो सब समझाने के लिए सभा लग जाती थी। मैं भी सुनता था, बैठा बैठा हंसता था। तो एक बार पिताजी ने कहा, अभी बोल क्या इच्छा है तेरी? मैंने कहा कि पवित्र जीवन जीना है और आपकी सेवा करेंगे। कहा आज के बाद गांव में पैर रखा तो पैर काट दूंगा, गांव में पैर नहीं रखना चाहिए। उस हद तक का विरोध था पूरा। पर हम निश्चिंत थे कि जिस दिन इनको भी ज्ञान मिल जाएगा, समझ जाएंगे, ये उस दिन सहयोगी बन जाएंगे। और हम उनको सुख देने का प्रयास करते थे। बस ये एक ही कहना नहीं मानते थे, बाकी सब कहना मानते थे उनका। एक बार मेरी, मेरे से छोटी मेरी दो लौकिक बहनें और एक छोटा भाई, हम चार भाई बहनें थे। तो मेरे से जो छोटी बहन है उसकी शादी तो पिताजी ने करवा दी थी जब मैं सीए कर रहा था। उससे जो छोटी वाली थी उसकी शादी करवानी थी, ज्ञान में तो कोई थे नहीं, तो उसकी शादी करवानी थी। तो पिता देखा होगा पिताजी ने, लड़के देखे होंगे, लेकिन सेठ नहीं हो रहा था। तो एक बार मैं घर गया तो मेरे पर गुस्सा हुए कि तू ब्रह्मा कुमारी में जाता है ना, इसलिए तेरी बहन से कोई शादी नहीं करता, इसलिए इसके लिए लड़का ढूंढना और इसके शादी का खर्च करना ये तेरे ऊपर है। एक की मैंने करा दी, अब दूसरे की तेरे ऊपर है। मैंने कहा ठीक है। मैं बाबा के कमरे में गया और बाबा को बोला कि बाबा पिताजी ने ये सेवा दी है, अब आपको जैसे कराना हो करा लेना। मैं बोल के निश्चिंत हो जाता था, फिर मैं उसमें बुद्धि नहीं लगाता था। फिर भगवान को सौंप दिया, फिर अपनों को क्या बुद्धि लगाने का, भगवान कराएगा जैसे कराना होगा। मैं उस समय अहमदाबाद में जॉब कर रहा था, तो मुझे मधु दीदी ने बताया सेंटर से कि मधुबन से पत्र आया है कि पंद्रह दिन अकाउंट की सेवा में आपको बुलाया है, आप जा सकते हो। फर्स्ट टाइम सेवा में बुलाया, अकाउंट्स की सेवा में। तो मैंने कहा ये तो लॉटरी है मेरे लिए, मैं ज़रूर जाऊंगा। तो मैं ऑफिस गया और एप्लीकेशन लिखी छुट्टी की पंद्रह दिन के लिए। तो जो मेरा बॉस था उसने मना कर दिया कि नहीं, आपको पंद्रह दिन की छुट्टी नहीं मिलेगी।
मैंने कहा, मेरे लिए लॉटरी है, बहुत बड़ा चांस है। बोले, क्या करने जा रहे हो? मैंने कहा, सेवा करने जा रहे हो। बोले, सेवा नहीं, तुमको कहीं नौकरी मिल गई होगी दूसरी जगह तो वहाँ चेक करने जा रहे हो और यहाँ सेवा का नाम ले रहे हो। मैंने कहा, मैं सेवा करने माउंट आबू जा रहा हूँ और मुझे छुट्टी चाहिए। बोले, नहीं, एक दो दिन की मिल जाएगी, पंद्रह दिन की नहीं मिलेगी। मैं उसी समय अपने केबिन में गया, मेरा रेजिग्नेशन लेटर लिखा और इस्तीफा ला के पकड़ा दिया कि ये आपकी नौकरी, मुझे नौकरी नहीं करनी है। वो मेरे सामने देखने लगा, ललित पागल हो गया है। ये 97 98 की बात। बोले, इतनी अच्छी नौकरी तेरे को कहाँ मिलेगी अभी, तू छोड़ रहा है? मैंने कहा, मुझे बहुत नौकरी मिल जाएगी, आप मुझे छुट्टी करो, मुझे सेवा में जाना है। उन्होंने रेजिग्नेशन एक्सेप्ट कर लिया, मैं सेवा में चला गया। पंद्रह बीस दिन सेवा की, वापस अहमदाबाद आया। अब मैं किराए के मकान में रहता था, तो हर महीना किराया देना, अपना खर्चा करना, मेरे पास बैंक बैलेंस कुछ नहीं होता था। जो आया वो यूज़ हो गया सेवा में, अपने पर खर्च जो भी है, कोई बैंक बैलेंस नहीं। नौकरी भी छूट गई और बहन की शादी का खर्चा भी करना था, तो चौराहे पर था मैं, चार रास्ते पर था, क्या था, लेकिन मैं निश्चिंत था कि भगवान का काम है, भगवान जाने। तो बहन जी से मिला, दीदी से मिला और कहा, दीदी मेरे पास अभी तीन ऑप्शन है। एक ऑप्शन है कि मैं अहमदाबाद में कोई दूसरी नौकरी ढूंढूं, दूसरा ऑप्शन है कि मैं विदेश में कोई नौकरी ढूंढूं। उस समय थोड़ा सा वो भी प्लान चल रहा था कि विदेश में कोई नौकरी ढूंढूं। और तीसरा ऑप्शन है कि अपने खुद का सीए का मैं कुछ प्रैक्टिस चालू करूं, अपना ऑफिस करूं और सीए की प्रैक्टिस चालू करूं। आप जो कहेंगे वो मैं करूंगा। तो दीदी ने कहा कि आप अपना खुद का सीए का ऑफिस चालू करो। मैंने कहा ठीक है। अब दीदी ने बोल तो दिया, अब मुझे आया कि ऑफिस चालू करने के लिए कोई ऑफिस किराया लेना पड़ेगा, उसमें फर्नीचर करना पड़ेगा, उसको डिपॉजिट देनी पड़ेगी और ये सब पैसा भी चाहिए जो मेरे पास नहीं था। उसके अलावा कोई क्लाइंट भी तो होना चाहिए, मैं तो नया नया था अहमदाबाद में, ऑडिट किसका करेंगे, कोई क्लाइंट होगा तो ऑडिट करेंगे। पर दीदी ने बोला, बाबा ने बोला, मैं निश्चिंत हो गया। तो मैं जिस कमरे में किराए पर रहता था उसी के एड्रेस पर मैंने विजिटिंग कार्ड छपवाए कि यही मेरा ऑफिस, और अपने फ्रेंड सर्कल को वो विजिटिंग कार्ड दे दिए कि भाई मैंने सीए का प्रैक्टिस शुरू किया है, कुछ काम हो तो बताना। अब आप देखिए, भगवान को हजार हाथ वाला कहते हैं ना, उसकी महिमा करते हैं कि भगवान हजार हाथ वाला है। तो भक्ति में तो बहुत महिमा की उसकी, अनुभव इतना नहीं किया। यहाँ हम हजार हाथ वाले का अनुभव कर सकते हैं। बीस दिन निकला मेरे प्रैक्टिस का और मुझे इतना काम मिला जो मेरे पूरे साल की सैलरी के बराबर हो जाता था। इतना काम मुझे बीस दिन में मिल गया। मैं बाबा को इतना thanks किया कि वाह बाबा वाह, कमाल कर दिया आपने तो। अभी दस दिन और निकला, मतलब तीस दिन हुआ, और अहमदाबाद के एक सीनियर चार्टर्ड अकाउंटेंट मेरे पास आए, मुझे पहचानते थे, मेरे पास आए कि आपने सीए का प्रैक्टिस शुरू किया है? मैंने कहा कि आज आप मेरी ऑफिस आना। मैं ग्यारह बजे ऑफिस गया, कहा कि देखो मेरे पास बहुत काम है, तो आप अगर मेरे को पार्टनरशिप में ज्वाइन करते हैं तो मैं आपको इतना परसेंट दूंगा। मैंने कहा पर मेरे पास तो कोई पैसा देना को नहीं है, क्योंकि गुडविल का पैसा देना पड़ता है पुरानी फर्म में, तो, तो मैं आपको कैपिटल नहीं दे सकता हूँ, कोई गुडविल का पैसा नहीं दे सकता। बोले उसकी कोई ज़रूरत नहीं है, आप तो आके बैठो, काम शुरू करो और इसी महीने से आपको इतना परसेंट दूंगा। मैंने कहा मैं शाम को बताऊंगा। मैं फिर दीदी के पास गया, दीदी को पूछा कि ऐसा ऑफर है क्या करूं? दीदी ने कहा कि ज्वाइन कर लो। मैंने ज्वाइन कर ली। अब कमाल देखो, जिस महीने में मैंने ज्वाइन की उस महीने में ही वहाँ एक नया सोर्स ऑफ इनकम शुरू हुआ और मेरा हिस्सा जो था वो मुझे भी बड़ी रकम मिलने लगी हर महीने। उसी महीने से शुरुआत हुई और आठ नौ महीनों में तो बहन की शादी के लिए जितना पैसा चाहिए पूरा इकट्ठा हो गया। मैं पाँच साल भी जॉब करता तो उतना पैसा इकट्ठा नहीं होता जो बाबा ने चक्कर चलाया, मुझे जॉब से छुड़ाया, रोड पर लाया, प्रैक्टिस कराया और आठ नौ महीने में ही वो पैसा मुझे दिला दिया। और एक बहुत अच्छा परिवार मिल गया, बहुत अच्छा लड़का भी मिल गया, सहज रीति सब हो गया, बहुत धूमधाम से शादी हो गई। पिताजी सोचे इसके पास पैसा कहाँ से आ गया, ये तो नौकरी भी छोड़ दिया था, प्रैक्टिस तो अभी अभी शुरू किया, कहीं लोन लिया है, क्या किया है, पर हजार हाथ वाला उनको तो नहीं दिखाई देता है, वो तो हमको दिखाई देता है कि वो हजार हाथ से मदद कर रहा है। जैसे ही शादी पूरी हुई, घर पे सब बैठे थे, तो वो लड़के के पिताजी ने हमारे पिताजी को पूछा, मैं भी वहीं बैठा था, तो कहा कि आपको पता है अपना कोई परिचय नहीं है दोनों परिवारों में, फिर भी आपकी लड़की को हम ले जा रहे हैं, आपको पता है क्यों ले जा रहे हैं? तो हमारे पिताजी ने कहा कि आप बताइए क्यों ले जा रहे हैं। कि जब पहली बार हमारे लड़के को देखने के लिए आप और ललित जी आए थे और ललित जी का जो परिचय हमने को मिला था, तो मुझे लगा कि जिसका भाई ऐसा धार्मिक प्रवृत्ति का है वो बहन कितनी अच्छी होगी जो हमारे घर को संभालेगी।
इसलिए हम आपकी लड़की को ले जा रहे हैं। मेरे पिताजी ने क्या मुझे ताना कसा था कि तुम ब्रह्मा कुमारी में जाते हो, इसलिए तुम्हारी बहन से कोई शादी नहीं करता है। और बाबा ने रिप्लाई क्या दिलाया कि जो ब्रह्मा कुमारी में जाता है इसलिए आपकी बहन को हम ले जा रहे हैं। तो भगवान के काम करने का तरीका बहुत अद्भुत है। जब मैं भक्ति में था ना, तो गीता में एक श्लोक आता है, अनन्यश्चिंतयन्तो माम ये जना पर्युपासते तेषाम नित्याभियुक्ता नाम योगक्षेम वहाम्यहम। जब ये श्लोक में इसका अर्थ मैंने गहराई में गया तो गदगद हो गया मैं। मैंने कहा भगवान क्या कह रहा है कि जो अनन्य भाव से मेरा चिंतन करेगा उसकी समस्त जवाबदारी मेरे ऊपर है, उसका योग क्षेम मैं वहन करूंगा। योगक्षेम का अर्थ है अप्राप्ति की प्राप्ति करना, प्राप्ति की रक्षा करना। तो भगवान गारंटी ले रहा है कि उसकी समस्त जवाबदारी मेरे ऊपर है और मैं सर्व प्राप्तियां करवाऊंगा। शर्त एक है, अनन्यश्चिंतयन्तो माम, जो अनन्य भाव से मेरा चिंतन करेगा। मैंने कहा ये तो बड़ा सस्ता सौदा है, हमको तो कुछ करना ही नहीं, केवल उसको याद करना बस, बाकी सारा काम उसको करना। आप देखो इस सौदे को देखो, केवल हमें उसको याद करना है, बाकी सारा काम उसको करना है। का कर लो सौदा। और भक्ति में ही मैंने सौदा कर लिया कि ये बात डन, अभी मैं आपको याद करूंगा, बाकी सब काम आप करोगे। और तब से वो कर रहा है, जो काम कहो वो कर रहा है, प्रैक्टिकल कर रहा है। केवल विश्वास होना चाहिए। मैं एक गांव में जो है कथा चल रही थी, महाराज कथा कह रहे थे, भगवान की बड़ी महिमा कर रहे थे कि आप नदी पार करा देगा, ये कर देगा, प्रहलाद को बचाया, उसको किया, ऐसे ऐसे महिमा सुनाई। कथा पूरी हुई, सब अपने अपने घर गए। शाम को महाराज नदी में नहाने जा रहे थे तो देखा एक व्यक्ति पेड़ पर चढ़ रहा है, उतर रहा है। दूर से देखा, महाराज को कुतूहल हुआ क्या हुआ, नजदीक गए तो देखा एक तलवार ऐसे खड़ी थी द-, जमीन पर और एक व्यक्ति पेड़ पर चढ़ रहा था, उतर रहा था। कहा भाई तुम ये क्या कर रहे हो? बोले महाराज भूल गए, आज ही तो आपने कथा में सुनाया था कि क्या सुनाया? आपने सुनाया था कि अगर पेड़ से नीचे गिरोगे और नीचे तलवार भी होगी तो भगवान में विश्वास होगा तो भगवान बचा लेगा। महाराज को याद आया कि मैंने कहा तो था कि हाँ मैंने कहा तो था, तो पर तुम क्या कर रहे हो? बोले मैं वही प्रयोग कर रहा हूं कि गिरता हूं तो भगवान बचाएंगे। तो क्या अच्छा ठीक है, पर आप चढ़ रहे हो और उतर क्यों रहे हो? फिर गिरो ना तलवार पर, तो आप उतरते क्यों हो? तो कि वो मैं चढ़ता हूं, तलवार देखता हूं तो मन में आता है कि वो आएगा कि नहीं आएगा, वो आएगा कि नहीं आएगा।
संत जी ने कहा कि वो नहीं आएगा। जहाँ पर संशय है वहाँ वो नहीं है, लेकिन जहाँ पर विश्वास है, निश्चय है, वहाँ वो हाजरा हजूर है। बाबा कहता है कि मैं कण कण में नहीं हूँ, लेकिन वो हाजरा हजूर है जहाँ पर निश्चय है। मैं जिस कमरे में किराए पर रहता था वो बाबा के बच्चे का ही था। नीचे वो और उनकी युगल रहते थे, बड़ी उम्र थी। ऊपर का उनकी बहन का भाग था जो गांव में रहते थे, तो मुझे किराए पर दिया हुआ था। तो एक दिन मेरे को बोले, ललित भाई वो बहन के पोते का यहाँ कॉलेज में एडमिशन हो गया है, तो पंद्रह दिन बाद वो सामान लेके सब आएंगे, आपको कमरा शिफ्ट करना होगा। मैंने कहा ठीक है। मैं बाबा के कमरे में गया, बाबा को बोला बाबा कमरा ढूंढना है, शिफ्ट करना है पंद्रह दिन में, आप देख लेना कहीं भी। मैं निश्चिंत हो गया, मैं कभी कमरा देखने नहीं गया, कुछ भी नहीं गया। वो भाई ने जरूर दो तीन और बताए, जो पसंद नहीं आए तो नहीं लिया। तेरह दिन पूरा हो गया, चौदहवां दिन था। मैं मुरली क्लास करके नीचे उतरा। दीदी ने पूछा कि आपको कमरा चेंज करना है ललित भाई? मैंने कहा जी। बोले कब चेंज करना है? मैंने कहा वैसे तो आज ही करना है। तो कहीं देखा है? मैंने कहा नहीं देखा। हंसने लगे कि कमरा चेंज करना है, आज ही करना है, देखा भी नहीं है और चिंता भी नहीं है। कोई ऐसा तो है नहीं कि हजार रुपया पर्स में लेके गए और कमरा लेके आ गए, टाइम लगता है उसमें तो, पर कोई चिंता भी नहीं है। हंसते हंसते अंदर गए, अंदर से एक किचन लेके आए जिसमें आठ दस चाबियां थी, ला के मेरे हाथ में रखा कि ये पूरा मकान है, तीन मंजिला, आठ कमरे हैं, पूरा मकान खाली पड़ा है, आप संभालो इस मकान को। अब मुझे कितना चाहिए था? एक कमरा किचन चाहिए था, और बाबा ने क्या दिया? पूरा बंगलो आठ दस कमरों का। लेकिन कब दिया? कब दिया? लास्ट दिन दिया। चौदह दिन निकल गए, तेरह दिन निकल गए, लास्ट दिन दिया। ये हमारे विश्वास की परीक्षा है। जब हम मनुष्य को कोई काम सौंपते हैं ना, तो कहते हैं होगा कि नहीं होगा, हो जाएगा ना, पूछते हैं चार बार, फॉलो अप करते हैं उसको। भगवान को सौंपने के बाद फॉलो अप करने की भी जरूरत नहीं है, वो सर्वशक्तिवान है। सौंप दिया सो सौंप दिया, वो सब करता है, सब करता है। बस केवल विश्वास रखें और देखो वो कैसे करता है। इस जीवन में ते, इस बत्तीस सालों के राजयोगी जीवन में इतना अनुभव है बाबा का, इतना अनुभव है कि आपको सुनाते रहूं तो आप दो दिन यहीं बैठे रहो, इतने अनुभव है। भागवत है पूरा, मुझे नशा है कि भागवत का एक अध्याय मेरे नाम से भी है। इतना भगवान के साथ के अनुभव बाबा ने कराए हुए हैं। फिर कभी मौका मिलेगा तो जरूर चर्चा करेंगे। ओम शांति।
तेरी नगरी में आकर भगवन हो रहा सुखद एहसास। तेरी नगरी में आकर भगवन हो रहा सुखद एहसास। बस तू है मेरे पास यहाँ और मैं हूँ तेरे पास। तेरी नगरी में आकर भगवन हो रहा सुखद एहसास। तेरी नगरी में आकर भगवन हो रहा सुखद एहसास। तेरा मेरा साथ यहाँ सच में कितना सुहाना है। जी भर मिलन मनाने का बस यही ठिकाना है। तेरा मेरा साथ यहाँ सच में कितना सुहाना है। जी भर मिलन मनाने का बस यही ठिकाना है। बरसे मुझ पर निरंतर यहाँ तेरी किरणों का प्रकाश। तेरी नगरी में आकर भगवन हो रहा सुखद एहसास। तेरी नगरी में कर भगवन हो रहा सुखद एहसास। तेरी किरणें मुझको बना रही, तेरे जैसा शक्तिवान। बेहद सुकून देता मुझे तेरा दिव्य जहां। तेरी किरणें मुझको बना रही, तेरे जैसा शक्तिवान। बेहद सुकून देता मुझे तेरा दिव्य जहां। तुमसे सम्मुख मिलने की यही होती पूरी आस। तेरी नगरी में आकर भगवन हो रहा सुखद एहसास। तेरी नगरी में आकर भगवन हो रहा सुखद एहसास।